शुरू करते हैं। आज का टॉपिक है हमारा Cloud Seeding या Artificial Rain. Artificial Rain मतलब कृत्रिम वर्षा। तो मानव के द्वारा या ह्यूमन द्वारा बादलों में कुछ विशेष प्रकार के केमिकल्स डाले जाते हैं, कुछ साल्ट्स डाले जाते हैं, जिसके कारण हमारे वर्षा का जो प्रोसेस है वो तेज हो जाता है, या बादल जो बनते हैं उनका प्रोसेस तेज हो जाता है और उससे वर्षा होने लगती है। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस समझना होगा क्योंकि ये काफी चर्चा में है। अभी दिल्ली में हाल ही में अक्टूबर नवंबर में कहा गया था कि हम Artificial Rain के थ्रू पोल्यूशन को कम करेंगे, बरसात होगी तो पॉल्यूटेंट नीचे आ जाएंगे। इससे पहले तमिलनाडु, कर्नाटका, महाराष्ट्र, यहाँ पर भी इस तरह के प्रयोग किए जा चुके हैं, पहली बार नहीं था। लेकिन हमें पढ़ना होगा कि इसका पूरा प्रोसेस क्या है, कौन से केमिकल्स हैं, कौन से साल्ट्स हैं जिनका इसमें यूज किया जाता है, इसके टाइप कौन से हैं, इन सबको हमें देखना है। सबसे पहले हमें इसका बेसिक देखना होगा कि क्लाउड बादल बनते कैसे हैं और फिर कैसे उस प्रोसेस को तेज किया जाता है। तो अगर हम इसके बेसिक पे जाएं तो सबसे पहला तो हमें ये देखना होगा दो शब्दों को। एक शब्द आता है संघनन, कंडेंसेशन, और दूसरा होता है वाष्पीकरण, वाष्पीकरण। तो देखो होता क्या है कि अगर ये जल है, वाटर है, और इधर होता है जल वाष्प, वाटर वेपर। तो जब आप जल को गर्म करते हो तो वो वाटर वेपर में कन्वर्ट हो जाता है, वाष्प में बदल जाता है। तो अगर ये यहां से यूं बदला तो इसे बोलते हैं वाष्पीकरण, इवेपोरेशन। लेकिन जल वाष्प वापस से भी तो क्या होती है, जल में कन्वर्ट हो जाती है, लिक्विड में, ये तरल रूप है। तो जो जल वाष्प है ये गैसियस फॉर्म है, गैसियस फॉर्म, और ये लिक्विड फॉर्म है। तो जब जल वाष्प वापस से जल में कन्वर्ट होती है तो इसे कहा जाता है संघनन, कंडेंसेशन। तो ये दो शब्दों का बार बार हम यूज करेंगे। तो संघनन का अर्थ है कि जो गैस फॉर्म में जलवाष्प होती है वो वापस से जल में बदल जाए। इसका एग्जाम्पल देखो, जब आप धूप में देखते हो गर्मी बहुत ज्यादा होती है तो जल वाष्पीकृत होता है, जल भाप बन जाता है एक तरह से कहें तो, और वो वायुमंडल में चला जाता है, हमें दिखाई नहीं देता, तो वो होती है जल वाष्प। वो जो जल वाष्प बना वो होता वायुमंडल में ही है, लेकिन हमें दिखाई अदृश्य फॉर्म में होता है, इनविजिबल होता है। लेकिन आपने कभी देखा हो पानी की बोतल हो ठंडी ठंडी, तो उसके बाहर चारों तरफ पानी की बूंदें चिपकी रहती हैं। तो वही गैसियस फॉर्म जब ठंडा होता है तो वापस से जल की बूंदों में कन्वर्ट हो जाता है। तो इस प्रोसेस को बोलते हैं संघनन। तो बादलों में ये संघनन का प्रोसेस होता है। इसको देखते हैं कैसे होगा। देखो देखो मान लो कि ये कोई आपका ओशन है, यहाँ पर आपका कोई समुंदर है, सागर है, और ये आपका स्थलीय भाग है।
और यहाँ पर कोई इस तरह से एक पर्वत है तट के पास, जैसे भारत में पश्चिमी घाट, वेस्टर्न घाट। जब मानसूनी पवनें आती हैं तो ये वो यहाँ से आएंगी। जब ये आती हैं तो ये पूरा का पूरा सागरीय जो भाग है यहाँ से जल वाष्पीकृत होता है, जल वाष्प बनता है। जब जल वाष्प बनेगा तो ये सारा का सारा जल है वो गैसियस फॉर्म में कहाँ पहुंच जाएगा, इस वायुमंडल में पहुंच जाता है। ये जल जो है वो वायुमंडल में पहुंच गया, इसे ही बोलते हैं ह्यूमिडिटी या आर्द्रता। लेकिन ये हमें दिखता नहीं है, गैसियस फॉर्म में। और जब ये गैसियस फॉर्म में जो आपकी आर्द्रता थी वो तट की ओर आती है तो इन पर्वतों के सहारे ये ऊपर की ओर जाएगी। ये पवने जो इनके अंदर ये ह्यूमिडिटी है ये पर्वतों के सहारे ऊपर उठने लगती है। और हमें ये पता है कि जैसे जैसे हम ऊंचाई पर जाते हैं तो तापमान कम होता है। आप पहाड़ों पर जाओगे तो आपको तापमान कम मिलेगा। जैसे जैसे ये ऊपर की ओर जाएंगी तो तापमान कम होता जाता है। और जैसे ही तापमान कम होगा, अभी हमने पढ़ा था, तो इनमें संघनन होगा, कंडेंसेशन होगा। और इस कंडेंसेशन के प्रोसेस से ये जो जल वाष्प है, जो गैस है, वो जल की बूंदों में बदल जाएंगी, तो बादल बन जाएंगे। तो बादल इस तरह से यहाँ पर क्या होगा, फॉर्मेशन होगा बादल का। इसके अंदर क्या होंगी, जल की बूंदें बन जाएंगी, जल की बूंदें हैं, प्लस इसके साथ ये थोड़ी थोड़ी जल वाष्प भी होगी, ये बहुत महीन बूंदें होगी। तो ये जो बादल बना ये किससे बना, ये जलवाष्प इसके संघनन होने से ये जल की बूंदों में कन्वर्ट हुआ, और उस कन्वर्जन के साथ साथ इसमें ये जलवाष्प तो पाई जाएगी, पूरी की पूरी कन्वर्ट नहीं होती है। अगर यहाँ पर अगर देखें तो सिर्फ 20% जलवाष्प है जो जल की बूंदों में कन्वर्ट होती है, बाकी 80% गैसियस फॉर्म में रहती है। ये बात समझ में आई? अब देखो एक चीज और समझनी है कि कंडेंसेशन ऐसे ही नहीं हो जाता है कि आपने ऊपर गया जल वाष्प का आपने टेम्परेचर कम किया और वो संघनित होगी, नहीं, उसको संघनन होने के लिए कोई सॉलिड सरफेस चाहिए। क्या चाहिए? सॉलिड सरफेस। जल वाष्प है जो गैस के फॉर्म में है, उसको अगर आपको पानी में बदलना है, उसको संघनित करना है, जल की बूंदों में कन्वर्ट करना है, तो उसके लिए आपको कोई सॉलिड सरफेस चाहिए जिसके चारों ओर वो लिपट सके। अगर मैं इसको इस तरह से बनाऊं, ये आपकी जलवाष्प थी, तो यहां पर एक कोई सॉलिड सरफेस होनी चाहिए, जैसे कोई धूल का कण हो, डस्ट पार्टिकल। तो जब इसका तापमान कम होगा तो ये क्या करेगी, इस धूल के कण के चारों ओर इस तरह से के चारों ओर संघनित होगी। तो इनको चाहिए क्या, ये धूल का कण कोई सॉलिड पार्टिकल चाहिए। जैसे जैसे सर्दियों में जब कोहरा होता है तो आप गाड़ी चलाते हो तो आपका जो सामने वाला मिरर होता है उसके पर पानी की बूंदें आ जाती हैं, आ जाती है ना। तो उसका कारण क्या है कि वो जो जल वाष्प वायुमंडल में थी वो जब ठंडी हुई और एक सॉलिड सरफेस के साथ आपके मिरर के साथ जब टच में आई तो वो क्या हो गई, कंडेंसेट हो गई, संघनित हो गई। उसे सॉलिड सरफेस चाहिए था।
तो वो सॉलिड सरफेस के बिना ये कभी नहीं हो सकता। इसलिए अगर मैं ये कहूं कि संघनन होना है या बादल बनना है तो दो चीजें चाहिए। धूल के कण को कहा जाता है आर्द्रता ग्राही नाभिक। क्या कहते हैं? आर्द्रता ग्राही हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई। क्या कहा जाता है? हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई। प्लस आपको देखो क्या चाहिए, एक तरह से तो मैं कहूं बादल बनने के लिए आर्द्रता ग्राही नाभिक चाहिए, प्लस आपको जलवाष्प चाहिए, वाटर वेपर चाहिए, आर्द्रता चाहिए। ये दो चीजें होंगी तब क्या होगा, संघनन होगा। सही है? तो इतनी बात समझ में आई। तो ये दो कंडीशन है कंडेंसेशन की या बादल बनने की। तो अब इधर देखते हैं, तो मान लो कि ये बादल बना, इस तरह का एक बादल बना, इस तरह का। इसमें जो छोटे छोटे धूल के कण थे उनके चारों तरफ क्या बन गई, बूंदें बन गई। और ये सारी बूंदें छोटी छोटी होती हैं, माइक्रोन्स में होती हैं कि हमें नजर भी ना आए, इतनी छोटी छोटी बूंदें होती हैं। तो ये जो बूंदें बनी, ये बादल बना, इसके अंदर ये एक तो आपको मिल गई ये क्या, जल की बूंदें, प्लस आपको छोटी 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 जल वाष्प भी मिलेगी। लेकिन इन बादलों से वर्षा नहीं होगी। बादल जरूर हैं लेकिन उनसे वर्षा नहीं होगी, इसीलिए हम देखते हैं कि सभी बादलों से वर्षा नहीं होती। तो वर्षा होने के लिए क्या चाहिए? तो वर्षा होने के लिए बूंदों का बड़ा साइज होना चाहिए, तभी वो क्या करेंगे, गिरेंगी नीचे। उनका भार ज्यादा होगा तो वो नीचे गिरने लगेंगी। जब तक इनका वेट ज्यादा नहीं होगा ये धरती पर नहीं गिरेंगी। तो इनका वेट होने, ज्यादा होने के लिए क्या जरूरी है कि इनका साइज बड़ा हो। तो साइज बड़ा कैसे होगा? जब तक इनका साइज बड़ा नहीं होगा तब तक वर्षा नहीं होगी। तो साइज बड़ा कैसे होता है? देखो उसका कारण होता है कि दो प्रोसेस काम करते हैं। जैसे अभी मैंने आपको बताया आर्द्रता ग्राही नाभिक धूल के कण, तो सामान्यतः ये बहुत छोटे छोटे होते हैं, लेकिन कुछ हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई बड़े आकार के होते हैं, जैसे नमक के कण। तो इस तरह के जब नमक के कण जैसे जब बड़े हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई पाए जाते हैं तो उनका साइज क्या होगा, इस तरह से बड़ा होगा। तो ये आ, इनको क्या बोलते हैं, आर्द्रता ग्राही नाभिक। ये क्या करेंगे, इस जलवाष्प को अपनी तरफ ज्यादा खींचते हैं। ये जो जलवाष्प थी इसको अपनी तरफ क्या करेंगे, ज्यादा खींचेंगे, और इनका साइज भी बड़ा है, तो इनसे जो बूंद बनेगी उसका साइज क्या होगा, बड़ा होगा। तो अगर यहाँ पर कोई मान लो कि एक बड़ा आर्द्रता ग्राही नाभिक था, नमक का कण था या कोई बड़ा धूल का कण था, तो इस बूंद का साइज बड़ा हो जाएगा। तो यहाँ पर भी कोई था तो इसका भी साइज क्या हो जाएगा, बड़ा, क्योंकि ये आसपास की जलवाष्प को अपने पास खींच रहे हैं, ये भी खींच रहा है अपनी तरफ, क्योंकि इनकी नेचर होती है कि ये आसपास की जलवाष्प को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं। अब जब इनका देखो, इन दो बूंदों के एग्जाम्पल से लेते हैं, ये दो बूंदें बनी बड़ी बड़ी, जब इनका वेट बढ़ जाएगा तो ये खुद भी तो क्या करेंगी, नीचे की ओर मूव करेंगी। अब जब नीचे की ओर मूव करेंगी तो ये दूसरी जल की जो छोटी छोटी बूंदें थी उनसे टकराएंगी, उनसे इनका कोलिजन होगा। जब उनसे इनका कोलिजन होगा तो इनका साइज और बड़ा हो जाएगा, फिर नीचे तक आएंगी तो और बड़ा हो जाएगा। तो जब इनका वेट ज्यादा होगा तब ये धरती की ओर या अर्थ की ओर आने लगती, तब बरसात होनी शुरू होती। ये बात समझ में आई? इट मीन्स हमें क्या चाहिए, बड़े बड़े आर्द्रताग्राही नाभिक चाहिए, या ऐसे आर्द्रताग्राही नाभिक चाहिए जो इस जो पास की जो जलवाष्प थी उसको ज्यादा खींचे, जिससे बड़ी बड़ी बूंदों का निर्माण हो, तभी रेनफॉल होगा, अदरवाइज रेनफॉल नहीं होगा। बादल होंगे लेकिन बरसात नहीं होगी। ये बात समझ में आई? तो ये इतनी बात है हमें ध्यान में रखना है। तो इस तरह के जो क्लाउड होते हैं, ऐसे बादलों को बोला जाता है वार्म क्लाउड। देखो इसमें पूरा का पूरा जल है, जल की बूंदें ही है सिर्फ। तो ऐसे बादल जिनमें जो पूरी तरह से जल की बूंदों से या जलवाष्प से बना है उसे बोला जाता है वार्म क्लाउड। तो ये हम वार्म क्लाउड की बात कर रहे हैं। तो इसमें हमें एक हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई चाहिए, प्लस हमें क्या चाहिए, जलवाष्प चाहिए। देखो अब यहां पर हम बात करते हैं किसकी, Artificial Rain की या Cloud Seeding. अगर आप मुझे ये बताओ कि मैं आर्टिफिशियली या कोई प्लेन लेके जाऊं या कोई रॉकेट छोड़ के इसके अंदर ये बड़े बड़े हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियर डाल दूं, आर्द्रताग्राही नाभिक डाल दूं, तो ये प्रोसेस तेज नहीं हो जाएगा? समझा? देखो इसको इस तरह से बताऊं, अगर अगर मैंने क्या किया, ये बादल था, ये मान लो बादल है आप, इसमें मैंने बड़े बड़े क्या कर दिए, बड़े वाले आर्द्रताग्राही नाभिक डाल दिए, बड़े बड़े आर्द्रताग्राही नाभिक थे, इसके साथ छोटे भी थे। अब ये क्या करेंगे, ये आसपास की जो जलवाष्प है उसको अपनी ओर खींचेंगे और इनके साथ क्या कर जाएंगे, बड़ी बड़ी बूंदों का निर्माण होना है, बड़ी बड़ी बूंदें बनने लगेंगी, क्योंकि इनका साइज क्या है, बड़ा है। देखो बड़ी बड़ी बूंदें बनने लग जाएंगी। इसका कारण क्या है कि हमने इसके अंदर आर्टिफिशियली कृत्रिम तरीकों से इनमें बड़े बड़े हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियर डाल दिए, तो वो आसपास की जितनी भी गैसियस फॉर्म में जलवाष्प है, आर्द्रता है, उसको अपनी तरफ खींच लेंगे और बड़ी बड़ी बूंदें बन जाएंगी। उसके बाद क्या होगा, ये जब नीचे की ओर आएंगी तो दूसरी बूंदों से भी टकराएंगे, तो इनका साइज और बड़ा हो जाएगा, तो बरसात जल्दी होने लगेगी। ठीक है, लेकिन अगर नेचुरल प्राकृतिक रूप से देखते तो ये प्रोसेस बहुत धीमा था, है ना, कई बार होता और कई बार बरसात होती भी नहीं। देखते ना कितनी बार बादल आते हैं बरसात नहीं होती है। तो ये प्रोसेस होना बहुत जरूरी था। अब इनके रूप में हम यूज करते हैं, जैसे हो गया सोडियम क्लोराइड, पोटेशियम क्लोराइड, इस तरह के जो साल्ट है उनको डालते हैं, या सिल्वर आयोडाइड, AgI, इसे बोलते हैं सिल्वर आयोडाइड, पोटेशियम आयोडाइड। तो ये जो दो हैं मुख्यतः गर्म जो क्षेत्र होते हैं, वार्म क्लाउड होते हैं, जो ट्रॉपिकल्स जो हमारे इलाकों में बनते हैं।
तो जो वार्म क्लाउड होते हैं उनमें इन बड़े कणों का यूज किया जाता है, सोडियम क्लोराइड का और पोटेशियम क्लोराइड का। हालांकि सिल्वर आयोडाइड का भी यूज करते हैं, लेकिन सिल्वर आयोडाइड छोटा होता है, लेकिन दूसरी उसकी एक खासियत है कि वो मॉइस्चर को ज्यादा अट्रैक्ट करता है। ये विशेषता है कि वो आसपास की जलवाष्प को बहुत तेजी से अपनी ओर खींच लेगा तो बूंदें बड़ी बन जाएंगी। तो ज्यादातर इनका यूज किया जाता है और कभी कभार इसका भी यूज किया जाता है। डन है। और इस तरह के जो आपका Cloud Seeding होती है उसे बोला जाता है hygroscopic cloud seeding. Cloud seeding के तीन टाइप हैं, हाइग्रोस्कोपिक है, स्टैटिक है और लास्ट वन है डायनेमिक। तो ये किस तरह का है? Hygroscopic cloud seeding. डन है। तो हमने इसमें आर्टिफिशियली कुछ लवणों को डाल दिया, सॉल्ट को डाल दिया, जिससे बड़ी बड़ी बूंदें बनी, जिससे वो आपस में टकराई और और बड़ी बूंदें बनी, जिससे वर्षा होने लगी। That's all. तो हमने जो नेचुरल प्रोसेस था उसको थोड़ा तेज कर दिया। दूसरा देखो, जब ये बनेंगी, जब हमने बहुत सारे इसके अंदर क्या डाले, हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियस सॉल्ट के कण डाल दिए, लवण डाल दिए, तो बूंदे भी तो बहुत ज्यादा बनेंगी। तो यहां पर देखो दो चीजें हुई, एक तो बूंदों की संख्या बढ़ी, तो की क्या बन गई, संख्या ज्यादा हो गई, और दूसरा क्या हो गया, इनका साइज बड़ा हो गया। दोनों प्रोसेस एक साथ हुए, साइज भी बड़ा हो गया प्लस उनका नंबर भी बढ़ गया। तो जो पूरी पहले जलवाष्प का सिर्फ 20% ही हम कन्वर्ट कर पा रहे थे, अब काफी मात्रा उसका परसेंटेज काफी बढ़ जाएगा जो जल की बूंदों में कन्वर्ट हो जाएगा। डन है। तो इसे बोला जाता है आपको कौन सा, वार्म क्लाउड में ये प्रोसेस है। दूसरा देखो, दूसरा जो होता है वो ठंडे इलाकों में होता है, जिन्हें कोल्ड क्लाउड्स भी बोलते हैं। ठंडे क्षेत्रों में इस तरह के बादल बनते हैं। देखो इसका आधार क्या है, अगर मैं मान लूं कि ये जीरो डिग्री सेल्सियस की लाइन है, जैसे जैसे हम ऊंचाई पर जा रहे हैं तो जीरो डिग्री आएगा, क्योंकि तापमान ऊंचाई के साथ कम हो रहा है। तो अगर जीरो डिग्री से नीचे कोई बादल बनता है, इसे बोलते हैं वार्म क्लाउड। और अगर कोई क्लाउड इससे ऊपर बन रहा है, इससे ऊपर है, तो इसे कहेंगे कोल्ड क्लाउड। अर्थात जीरो से ऊपर बनने वाले कोल्ड हैं और जीरो से नीचे जिनका टेम्परेचर है उन्हें क्या बोलते हैं, वार्म क्लाउड है। डन है। तो जीरो का मतलब क्या हुआ कि बर्फ बन जाएगी, आइस। जीरो का मतलब क्या हुआ, आइस। तो इन बादलों को अब हम देखते हैं कि इनमें क्या प्रोसेस होता है। इसे बोलते हैं स्टैटिक Cloud Seeding. इन बादलों में जो Cloud Seeding की जाती है उसे कहा जाता है स्टैटिक Cloud Seeding. तो इनमें क्या प्रोसेस होता है, देखो इनकी बात करते हैं। ऐसे बादल जिनका निर्माण जीरो डिग्री से नीचे हो रहा है। डन। अब देखना इन क्लाउड्स की खासियत क्या होती है कि इनमें जल की बूंदें मिलती हैं बहुत छोटी छोटी, यूं बहुत छोटी छोटी, जैसे हमने पहले वाले में बनाई, छोटी छोटी जल की बूंदें होंगी, लेकिन इनका टेम्परेचर जीरो डिग्री से क्या होता है, बहुत नीचे होता है। इन्हें बोलते हैं सुपर कूल्ड ड्रॉपलेट। क्या बोलते हैं, सुपर कूल्ड, बहुत ज्यादा ठंडी जल की बूंदें हैं। तो ये जो सुपर कूल्ड ड्रॉपलेट्स हैं ये आपस में जुड़ नहीं रही हैं।
तो इन क्लाउड्स में क्या प्रोसेस होता है, अगर इनका टेम्परेचर आप माइनस चालीस माइनस पचास तक भी कर दोगे तो भी ये आइस क्रिस्टल में नहीं बदलेंगे, स्नो में नहीं बदलेंगे। सही है। इनको क्या चाहिए, ये जो जल की बूंदें हैं इनको भी फ्रीज होने के लिए कोई सरफेस चाहिए। जैसे कभी आप प्लेन में जाओ और बादल में से जाओ, किसी ठंडे बादल में से, तो आपके जो ये जो मिरर होंगे उनके ऊपर आइस जम जाएगी, पानी नहीं आइस जमेगा। उसका रीजन क्या है कि वो बादल जो है उनका टेम्परेचर जीरो से बहुत नीचे है और उनमें जो पानी की बूंदें हैं उनको जैसे ही कोई सरफेस मिली वो क्या करती हैं, स्नो स्नो फ्लेक्स में या स्नो क्रिस्टल्स में बदल जाती हैं, है ना। तो वहां पर टेम्परेचर इतना कम है। तो यहां पर जो इस तरह के बादल होते हैं इनमें जो वर्षा शुरू होती है वो जल की बूंदों के रूप में नहीं होती, यहाँ वर्षा होती है स्नो के क्रिस्टल्स के फॉर्म में। और जो आइस का जो क्रिस्टल होता है वो इस तरह का होता है, छह कोणों वाला। किसी का साइज छोटा होगा, किसी का बड़ा होगा, शेप थोड़ी बहुत इधर हो सकती है, लेकिन ये इस तरह का स्ट्रक्चर होती है, ठीक है। तो अभी मैं ये बात कर रहा था कि जब ये बहुत सारी क्या होती है, छोटी छोटी बूंदें हैं, इनका फ्रीजिंग नहीं होने वाली, मतलब ये इस तरह का आइस क्रिस्टल नहीं बनाएंगी जब तक इन्हें भी कोई सरफेस ना मिल जाए, ठीक है। अगर यहां पर देखो जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ रही है यहाँ पर, तो यहां पर इस तरह के जो आपको फ्रीजिंग न्यूक्लियाई कहते हैं इन्हें, इस तरह के जो धूल के कण हैं या कुछ और मटेरियल है, क्ले का है, कोई बैक्टीरिया है, वो बहुत कम होते हैं। तो यहाँ पर कोई कोई आइस का इस तरह से क्रिस्टल बनता है, यूं बना, और ये यहाँ पर क्या हो गया है, यूं, क्योंकि इनको भी क्या होना चाहिए, जल की बूंदों को संघनित होने के लिए मैंने बताया फ्रीजिंग न्यूक्लियाई चाहिए, डन है। लेकिन अब हम क्या कर सकते हैं, हम क्या करेंगे कि इसके अंदर सिल्वर आयोडाइड को डाल देंगे, क्लाउड के अंदर सिल्वर आयोडाइड को प्लेन के थ्रू छिड़क दिया। जैसे ही इसके अंदर डालेंगे तो जो आपका सिल्वर आयोडाइड होता है उसकी स्ट्रक्चर इस आइस के क्रिस्टल के जैसी होती है, यूं। जो सिल्वर आयोडाइड है उसकी स्ट्रक्चर किसके जैसी है, आइस के क्रिस्टल जैसी है। तो जब उसके अंदर डाला, देखो उसकी स्ट्रक्चर यूं है, यूं है, यूं। अब वो क्या करता है, इनकी प्रवृत्ति होती है कि ये इन्हें अब सरफेस मिल गई, तो ये जल की बूंदें अब क्या करेंगी, इसके साथ क्या करेंगी, ऐसे चिपकने लगेंगी। जितनी भी सुपर कूल ड्रॉपलेट्स हैं वो अब इन आइस क्रिस्टल की तरफ क्या होंगी, अट्रैक्ट होंगी और उनके साथ चिपक जाएंगी और किसमें कन्वर्ट हो जाएंगी, आइस क्रिस्टल्स में। और ये आइस क्रिस्टल क्या होंगे, धीरे धीरे बड़े होने लग जाते हैं। देखो इस तरह से, जैसे ये बना, इसमें ये था, अब इसने क्या किया, आसपास की जलवाष्प को अपनी ओर शुरू किया तो अब इसका साइज क्या होने लगेगा, धीरे धीरे बड़ा होने लगेगा, फिर और बड़ा हो जाएगा। और जब ये क्या करेगा, नीचे की ओर आएगा तो इसका साइज और बड़ा होता, और फिर क्या हो जाएगी, इन आइस क्रिस्टल्स के फॉर्म में रेनफॉल होने लगता है। डन है। तो देखो इसमें देखो कुल मिला के इस तरह के क्लाउड में क्या हुआ, दो तरह की चीजें पाई जा रही हैं। एक तो क्या आपकी सुपर कूल्ड ड्रॉपलेट, और दूसरे क्या है, ये क्रिस्टल, ये आइस क्रिस्टल्स हैं, और दूसरी क्या है आपकी ये सुपर कूल्ड सुपर कूल्ड ड्रॉपलेट्स। इनका टेम्परेचर जीरो से क्या होता है, बहुत। तो यहां पर जब हमने सिल्वर आयोडाइड को डाला तो वो क्या करेगा, इन पूरी की पूरी सुपर कूल्ड ड्रॉपलेट को अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा और अपने साइज को बढ़ा लेगा, जिससे उसका वेट बढ़ेगा और वो नीचे गिरने लग जाएगा। डन है। तो यहां पर हमने किसका यूज किया, सिल्वर आयोडाइड। डन है। तो दो इस तरह की Cloud Seeding को बोला जाता है स्टैटिक Cloud Seeding, कहते हैं स्टैटिक क्लाउड। बात क्लियर हुई? तो जो गर्म क्लाउड, वार्म क्लाउड होंगे उनमें हम यूज करते हैं हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई का, जिनका साइज थोड़ा बड़ा होता है, उसे बोला जाता है हाइग्रोस्कोपिक Cloud Seeding. इनमें हम किसका यूज करते हैं, सिल्वर आयोडाइड जैसे, जिनकी स्ट्रक्चर आइस क्रिस्टल के साथ मैच करती है, उनका यूज करते हैं। इसे बोलते हैं स्टैटिक Cloud Seeding. तो स्टैटिक Cloud Seeding में जो आपका रेनफॉल होगा वो किस फॉर्म, किस रूप में स्टार्ट होता है, स्नो के रूप में होता है। और जब ये जैसे जैसे देखो ये नीचे की ओर आएगी, ये मान लो अर्थ है, ये मान लो आपकी अर्थ है, तो ये आइस क्रिस्टल जब नीचे की ओर आएंगे तो अगर यहाँ का टेम्परेचर ज्यादा है तो ये पिघल के जल की बूंदों में कन्वर्ट, डिपेंड करता है कि अर्थ के पास टेम्परेचर कितना है। अगर अर्थ के पास टेम्परेचर ज्यादा है तो ये जल की बूंदों के रूप में आएगा, अगर यहाँ पर टेम्परेचर कम है तो ये आइस के फॉर्म में या स्नो के फॉर्म में आपके पास नीचे पहुंच जाएगा। डन है। इसे कहा जाता है आपका कौन सा, स्टैटिक वाला। डन है। तो ये प्रोसेस है जो आप Cloud Seeding में, अब आप देखोगे कि ये प्रोसेस होता कैसे कैसे है, कौन सी प्रक्रियाओं से साल्ट को छिड़का जाता है। बाकी सब तो अब नॉर्मल चीजें कि हम क्या कर सकते हैं, क्लाउड के ऊपर जाएं, प्लेन से छिड़क दें, हम क्या करें, रॉकेट लॉन्च कर दें, उसके अंदर ये सारा मटेरियल हो तो इसके अंदर जाएगा तो छिड़क देगा। हम किसी जनरेटर को भी स्टार्ट कर सकते हैं जो धुएं की तरह फेंकेगा और इनके साथ मिक्स हो जाएगा। तो ये अलग अलग प्रोसेस है जिसका इसमें यूज किया जाता है। डन है। अगर इसको मैं आपको डायग्राम से दिखाऊं तो देखो ये इस तरह से, ये प्लेन इस तरह से क्या करता है, छोटे छोटे कणों को इसके अंदर देखो ये डिस्पर्स कर दिया उसने, और इसके चारों तरफ अब क्या होगा, कंडेंसेशन होने लगेगा, बूंदों की संख्या बढ़ जाएगी या स्नो क्रिस्टल्स की संख्या बढ़ जाएगी, और उससे क्या होने लगेगा, रेनफॉल होने पर लगेगा या आपको स्नो के रूप में गिरने लगेगा। डन है। कुल मिला के किया क्या, एक तो हमने नंबर बढ़ा दिया, या तो आइस क्रिस्टल्स का नंबर बढ़ा दिया या हमने नंबर बढ़ा दिया किसका, जल की बूंदों का। दूसरा इनके साइज को बढ़ा दिया। बस दो ही काम किए हैं, साइज को बढ़ाना और उनके नंबर को बढ़ाना। और हमने इस प्रोसेस में किया क्या, जो क्लाउड में आर्द्रता कन्वर्ट नहीं हो रही थी, जिससे बरसात नहीं हो रही थी, उस आर्द्रता को हमने कन्वर्ट कर लिया। तो हमने क्या किया, वेदर में मॉडिफिकेशन किया। इसीलिए Cloud Seeding को कहा जाता है कि वेदर मॉडिफिकेशन का प्रोसेस है, सही है, जिसमें हम बादल के अंदर जो क्लाउड के अंदर जो फिजिकल प्रोसेसेस हो रहे हैं उनमें हम चेंजेस कर रहे हैं, उनको हम क्या कर रहे हैं, थोड़ा रैपिड कर रहे हैं, बस, है ना। भौतिक प्रक्रियाएं तो हैं, फिजिकल प्रोसेस ही तो है, उनमें हम मॉडिफाई कर रहे हैं। और इसकी ह्यूमिडिटी के साथ ये भी कहा जाता है कि हम इसकी ह्यूमिडिटी के साथ क्या कर रहे हैं, चेंज कर रहे हैं, उसको हम मॉडिफिकेशन कर रहे हैं, ध्यान है। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस इस तरह से होता है। देखो ये वाला देखो, इस इस डायग्राम से भी देख सकते हो। देखो ये छोटी छोटी क्लाउड ड्रॉपलेट्स हैं, इनसे रेनफॉल नहीं होगा जब तक कि इनका साइज बड़ा नहीं हो जाएगा। तो जब हम इसके अंदर देखो किसी बड़े हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई को डाल देते हैं तो देखो ये बूंदें बड़ी होने लगी, देखो ये वाली कुछ कुछ बूंदें जब बड़ी हो जाएंगी तो ये क्या करेंगे, आस इन बूंदों से दूसरों से टकराएंगी, इधर आसपास की बूंदों से। जब इनसे टकराएंगी तो इनका साइज देखो बड़ा हो जाएगा ये रहा, और जब बड़ा हो जाएगा तो रेनफॉल होना शुरू। बस इतना सा प्रोसेस ही है, लेकिन इसके लिए हमें बेसिक आना बहुत जरूरी है। डन है। तो ये हाइग्रोस्कोपिक Cloud Seeding होती है। देखो एक और होता है डायनेमिक Cloud Seeding, उसको थोड़ा सा समझा देता हूँ क्योंकि लंबा प्रोसेस हो जाएगा। देखो डायनेमिक Cloud Seeding में क्या होता है कि आपने जो सिल्वर आयोडाइड डाला था, हमने देखा था अभी, तो हम क्या करते हैं उनके मटेरियल को बढ़ा देते हैं, उनकी संख्या को बढ़ा देते हैं कि बहुत सारा हम उसमें हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई को डाल देते हैं, है ना। लेकिन हमने एक चीज पढ़ी थी शुरू में कि जब आप वाटर को वाटर वेपर में बदलते हो, वाटर वेपर में बदलोगे, जल वाष्प में बदलोगे, तो हमें ऊर्जा देनी पड़ेगी, वाष्पीकरण होगा, इवेपोरेशन होगा ना, टेम्परेचर हमने बढ़ाया। लेकिन जब वाटर वेपर से वापस से वाटर बनता है, लिक्विड बनता है, तो ऊर्जा रिलीज होती है। यहां तो हमने ऊर्जा दी और यहां पर ऊर्जा क्या होती है, रिलीज होती है, ठीक है। तो ये कंडेंसेशन के दौरान ये क्या हुआ आपका, कंडेंसेशन हुआ, है ना, सेशन या संघनन, इसे बोलते हैं लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन, गुप्त उष्मा। तो ये जब इसको हमने वापस से वाटर में कन्वर्ट हुआ तो एटमॉस्फेयर में एनर्जी रिलीज हो जाती है, सही है। तो जब एटमॉस्फेयर में एनर्जी रिलीज होगी तो मान लो कि ये क्लाउड था, ये क्लाउड था, और इसके अंदर जब हमने हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियई बहुत सारे डाले और जब इसमें जल की बूंदें बनी, संघनन हुआ, संघनन हुआ तो हीट रिलीज हुई, हीट क्या हो गई, रिलीज हो गई। जब रिलीज होगी तो इसका टेम्परेचर बढ़ जाएगा आसपास का, और जैसे ही टेम्परेचर बढ़ेगा तो ये आसपास के एटमॉस्फेयर के कंपैरेटिवली क्या हो जाएगी, गर्म। टेम्परेचर बढ़ा तो गर्म होगी, और गर्म हो गया तो ये हल्की होके ऊपर उठेगी।
सही है। और जैसे ही ऊपर उठेगी तो हमने पहले पढ़ा था कि उससे कंडेंसेशन और बढ़ेगा, टेम्परेचर कम होगा। तो हमने क्या किया, जब इसके अंदर बहुत सारे हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई डाल दिए तो हमने क्या लेटेंट हीट को रिलीज किया जाता। जब लेटेंट हीट रिलीज हुई तो उसने क्या किया, इस पूरे के पूरे एयर मास को और ऊपर उठाया। जब और ऊपर उठेगी तो खुद से क्या हो जाएगा, कंडेंसेशन होने लगेगा, बादल और बनने लग जाएंगे। इसे बोलते हैं डायनेमिक क्लाउड। इसमें हम जो देखो, जो सेकंड में हमने या फर्स्ट में जिसमें हमने हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई डाले थे, उसी प्रोसेस को हमने थोड़ा तेज कर दिया, उनकी संख्या बढ़ा दी। संख्या बढ़ा दी तो यहाँ पर टेम्परेचर बढ़ा और ये ऊपर उठेगी। ऊपर उठने से आपको पता ही है कि क्या होता है, क्लाउड फॉर्मेशन होता है, कंडेंसेशन और बढ़ जाता है। इसे बोलते हैं डायनेमिक क्लाउड। तो ये तीन तरह की Cloud Seeding है। अब इसकी हिस्ट्री की बात कर लेते हैं। सबसे पहले इस प्रोसेस को शुरू किया गया था 1946 में। इस पूरे के पूरे प्रोसेस को डिस्कवर किया था विंसेंट शेफर ने। विंसेंट शेफर ने। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक बॉक्स लिया, उसके अंदर उन्होंने ड्राई आइस का यूज किया, उसके अंदर ड्राई आइस डाल दी। सॉलिड फॉर्म में होती है ये, सॉलिड CO2 होता है, क्या होता है, सॉलिड ठोस CO2। तो उसके अंदर डाला तो उसका टेम्परेचर होता है माइनस सेवेंटी एट। तो जब उसने बॉक्स में उसको डाला और उसके बाद उसने क्या किया, अपने सांस को उसके अंदर छोड़ा। जब उसके अंदर सांस को छोड़ा तो उसने देखा कि वो सारे के सारे जो सांस था उसके अंदर आइस के क्रिस्टल बन गए, स्नो क्रिस्टल बन गए, ब्लूइश कलर के। तो उन्होंने देखा कि ये क्या हुआ। तब उन्होंने देखा कि हमने क्या किया, जो ड्राई आइस डाली थी उसका टेम्परेचर माइनस सेवेंटी एट था, तो उसने क्या किया, आर्टिफिशियली मेरे जो मुंह में से जो धुआं निकला था या यूं को जो पानी के छोटे छोटे कण होते हैं जो हमें दिखाई नहीं देते, वाटर ड्रॉपलेट्स होती हैं, तो उन वाटर ड्रॉपलेट्स को उन्होंने किसमें बदल दिया, स्नो फ्लेक्स में बदल दिया, हिम के क्रिस्टल्स में बदल दिया। तो यहां से इस प्रोसेस को डिस्कवर किया गया था। लेकिन इसमें किसका यूज किया गया था, ड्राई CO2 का, है ना, या ड्राई आइस का जिसे बोलते हैं, सॉलिड है इसे CO2 बोलते हैं। तो इस इस फॉर्म में होती है, यूं सॉलिड फॉर्म में, इसे बोलते हैं ड्राई आइस या सॉलिड CO2, सॉलिड। लेकिन इसके बाद एक और जो रिसर्चर थे उन्होंने की खोजा कि कौन सा केमिकल इसमें यूज किया जा सकता है। इसमें वॉनगेट करके थे, एक, एक वॉनगेट वॉनगेट थे, वो भी 1946 में ही उन्होंने क्या किया, सिल्वर आयोडाइड का यूज करके इस प्रोसेस को दोहराया। तो उन्होंने क्या किया, इस तरह के केमिकल्स की खोज की कि जो क्या कर सकते हैं, Artificial Rain में या Cloud Seeding में हेल्प कर सकते हैं। तो इन दो का मेन रोल माना जाता है, एक तो विंसेंट शेफर हैं और दूसरे कौन है, वॉनगेट करके हैं। डन है, ये आपको नोट्स में मिल जाएगा। डन। तो इन दोनों का इसमें योगदान माना जाता है, कभी हिस्ट्री में पूछ ले तो, ठीक है। लेकिन देखना है कि और कौन से देश इसका यूज कर रहे हैं। देखो चाइना ने 2008 में जब ओलंपिक्स हुआ था तो ओलंपिक्स से जस्ट पहले Artificial Rain करवाया ताकि क्या ना हो, ओलंपिक्स के दौरान कोई बाधा उत्पन्न ना हो जाए। इसका सबसे ज्यादा यूज यूएई कर रहा है। दुबई में जो आपने सुना होगा अभी कॉप 28 होके हटा है ना, तो वहां पर सबसे ज्यादा यूएई इसका यूज करता है, क्योंकि उसका क्लाइमेट देखो ड्राई है, वहां पर वर्षा बहुत कम होती है, तो वो इसका सबसे ज्यादा यूज कर रहा है। आप एयर पोल्यूशन को कम करने में भी इसका वो यूज करता है, तो सबसे ज्यादा इसमें यूएई है। बाकी सभी देश भी थोड़ी बहुत मात्रा में इसका यूज कर रहे हैं। अब इसके देखो फायदे क्या हैं। एक तो इसका लाभ हो गया कि वर्षा की मात्रा इससे बढ़ जाएगी, तो आप सूखे से बच सकते हो, फसलों को खराब होने से बचा सकते हो, ये सारे इसके क्या है, लाभ है। दूसरा देखो, आपने सुना होगा कि अभी अभी सुन रहे थे दिल्ली में कि फॉग की कंडीशन बहुत खराब हो गई है, है ना। तो फॉग जैसी चीजों को दूर करने में इसका यूज किया जा सकता है। कैसे करेंगे? फॉग भी एक तरह का क्या है, ह्यूमिडिटी तो है, तो अगर हम उसमें सिल्वर आयोडाइड को डाल दें या हम लवणों को डाल दें तो वो क्या करेंगे, उस सारी आर्द्रता को अपने चारों तरफ अट्रैक्ट कर लेंगे और छोटा सा बादल बन जाएगा और उससे वर्षा होकर सारी की सारी आर्द्रता नीचे। जैसे आपने देखा होगा कि जिस दिन बादल होते हैं, बरसात होती है, उस दिन आपको कोहरा नजर नहीं आता है ना, तो सारी की सारा क्या हो जाता है, वो उसको नीचे ले आता है। तो आप कोहरे को दूर करने में इसका यूज कर सकते हो। ओलावृष्टि होती है तब भी आप इसका क्या कर सकते हो, यूज कर सकते हो। एयर पोल्यूशन को कम करने के लिए इसका यूज किया जा सकता है। पाला पड़ने से बचाया जा सकता है। ये सारे कामों में हम इसका यूज कर सकते हैं। बिजली उत्पादन में कर सकता है। मान लो बरसात नहीं हुई, आपके बड़े बड़े बांध हैं, तो उन बांधों के पास आप अगर वर्षा करवा दोगे, Artificial Rain करवा लोगे, तो आपका रिजर्वायर भर जाएगा, उससे आप इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट कर सकते हो। सही है। तो इन सब में इसका यूज किया जा सकता है। एग्रीकल्चर में किया जा सकता है, बिजली के उत्पादन में किया जा सकता है, एयर पोल्यूशन को कम करने में किया जा सकता है, कोहरे को दूर करने में, एविएशन में इसका यूज कर सकते हैं। ये सारे इसके एप्लीकेशन। लेकिन अब इसके देखो साइड इफेक्ट भी हैं। सिल्वर आयोडाइड को माना जा रहा है कि ये कुछ टॉक्सिसिटी उत्पन्न कर सकता है, जाला हो सकता है, अभी पूरी रिसर्च सामने नहीं है, लेकिन माना जाता है कि ये कर सकता है। दूसरा, हम ड्राई आइस का यूज करते हैं, CO2, सॉरी हाँ ड्राई आइस का, है ना, उसका क्या CO2 है सॉलिड, तो उससे ग्लोबल वार्मिंग होगी, है ना, तो ये भी एक दिक्कत है। और सबसे बड़ा देखो, अगर मान लो कि हमने, इंडिया है, ये मॉनसून यहां से आता है यूं, तो अगर हमने क्या किया, यहां पर Artificial Rain करवा ली, तो यहां आने वाली वर्षा कम हो जाएगी, क्योंकि यहां तक ह्यूमिडिटी पहुंच ही नहीं पाएगी। अब हमने यहीं Artificial Rain करवा ली, तो ये प्रॉब्लम कुछ नए एरिया में क्या हो सकता है, जल संकट हो सकता है, सूखा उत्पन्न हो सकता है। सही है। तो ये सारे इसके क्या है, दुष्प्रभाव है।
तो ग्रीन हाउस गैस के प्रोडक्शन में अगर हम किसका यूज करेंगे, ड्राई आइस का यूज करेंगे। अगर हम इस तरह का प्रोसेस करते हैं तो कुछ नए इलाकों में सूखा उत्पन्न हो सकता है, कई इलाकों में वर्षा की मात्रा कम हो सकती है, सिल्वर आयोडाइड का विषाक्त प्रभाव उत्पन्न हो सकता है, ठीक है। इसके अलावा इसके लिए कुछ विशेष पर्टिकुलर कंडीशन चाहिए आपको रेनफॉल कराने के लिए, किस तरह के क्लाउड होने चाहिए, कि उनका टेम्परेचर इतना कम होना चाहिए, उसमें ह्यूमिडिटी इतनी होनी चाहिए, तब जाके इस कंडीशन को अप्लाई कर सकते हैं। एक और बात कि अगर आपने जरूरत से ज्यादा हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई को डाल दिया, क्या कर दिया, जरूरत से ज्यादा डाल दिया, तो क्या होगा, बहुत छोटी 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 बूंदें बन जाएंगी। राइट। अगर मैंने ये क्लाउड बनाया, मैंने अगर इसमें लिमिटेड मात्रा में हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई डाले यूं, तब तो ये क्या करेंगे, आसपास की जलवाष्प को अपनी तरफ खींचेंगे और इनका साइज बड़ा हो जाएगा बूंदों का। देखो सही है ना, ये बड़ी होती जाएंगी क्योंकि इन्होंने आसपास की वाटर वेपर को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लिया, ये लो। लेकिन अगर आपने बहुत सारे क्या कर दिए, हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई डाल दिए, ये रहे छोटे छोटे, हर जगह पर आपने ये डाल दिए यूं इतने सारे, अब ये क्या करेंगे, ये सभी छोटी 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 बूंदों में ही बन पाएंगे, बड़ी बूंदों का निर्माण है नहीं कर पाएंगे। तो जिससे क्या होगा, वर्षा तो क्या होनी है, वर्षा कम और हो जाएगी, डन है, इस तरह की कंडीशन उत्पन्न हो जाएगी, है। तो ये वाली ये दिक्कत भी हो सकती है कि आपने तो सोचा था कि वर्षा की मात्रा बढ़ेगी और उल्टा हो जाएगा कि वर्षा की मात्रा कम हो जाएगी, क्योंकि छोटी छोटी बूंदें बहुत ज्यादा बन गई। तो ये भी इसमें एक प्रॉब्लम सामने देखने को, कुछ बेनिफिट भी हैं और कुछ नुकसान भी, लेकिन अगर आप इनको सबको मैनेज करके आइडियल कंडीशन में इसको करते हो तो इसमें वर्षा की मात्रा में वृद्धि देखने को मिलती है, 18 से 20% तक रेनफॉल इंक्रीज हो जाता है। तो कोई बुरा तरीका नहीं है। अभी सिल्वर आयोडाइड का भी टॉक्सिसिटी का पूरी तरह से कंफर्म नहीं है कि वो विषैला है भी या, आप ड्राई से ड्राई आइस की जगह कुछ और यूज कर लो, सिल्वर आयोडाइड कर लो, सॉल्ट के कण यूज कर लो, इनका भी आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये पूरा का पूरा इशू आपका जुड़ा। आपको एक तो केमिकल्स जरूर याद रखने हैं, कौन कौन से हैं, मैंने बताया था सिल्वर आयोडाइड आप यूज कर सकते हो, पोटेशियम आयोडाइड यूज कर सकते हो, इसके अलावा आप ड्राई आइस यूज कर सकते हो, ये मेनली होंगे कोल्ड क्लाउड्स में। इसके अलावा सोडियम के क्लोराइड, पोटेशियम के क्लोराइड, इन सब का आप यूज करते हो वार्म क्लाउड्स में, ठीक है, मेनली। लेकिन इसमें हम सिल्वर आयोडाइड का भी वार्म क्लाउड में यूज कर लेते हैं कभी, डन है। ये पूरा का पूरा आपका क्या है, Cloud Seeding का टॉपिक कंप्लीट। तो हमने देख लिया इसका प्रोसेस क्या है, इसके टाइप क्या है, इसकी हिस्ट्री क्या है, इसके एडवांटेज क्या है और इसके डिसएडवांटेज, पूरा टॉपिक कंप्लीट है, ठीक है। रुकते हैं।